जय हिंद साथियों। साथियों, जैसा कि आप सभी साथियों को पता है कि भारतवर्ष के जिसको विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र कहा जाता है और भारत में लोकतंत्र का मंदिर कहा जाता है भारत के संसद भवन को, तो साथियों भारत की नई संसद भवन जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी 28 मई 2023 को करने वाले हैं। तो साथियों इस नई संसद भवन में क्या खास बातें हैं, क्या इसका स्ट्रक्चर है, ये कितने एरिया में आपका बना हुआ है, इन सभी जानकारियों को लेकर के आप लोगों के मन में बहुत बड़े कौतूहल का विषय है कि आखिर नई संसद भवन की स्पेशलिटी क्या क्या है, नई नई विशेषताएं क्या हैं। तो साथियों इन्हीं से संबंधित कुछ जानकारियां लेकर के मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं। तो साथियों जब हम बात करते हैं भारत के नए संसद भवन की, तो नया संसद भवन साथियों आपका कहां, दिल्ली में ही आपका स्थापित हुआ है। आप इस फोटो में देख पा रहे होंगे साथियों, ये आपका जो पीछे राउंड राउंड सा जो दिखाई दे रहा है ये आपका पुराना वाला संसद भवन है। इसी के आगे साथियों ये आपका ट्रायंगुलर शेप में आपका नया संसद भवन आपका बना हुआ है। और इस संसद भवन के साथियों क्या-क्या खास बातें हैं, ये साथियों इसकी लोकसभा का सीन, लोकसभा का आपका इसका फोटो, जिसमें साथियों आपके सबसे ज्यादा सीटों का व्यवधान किया गया कि कितने सांसद इसमें बैठ सकते हैं। तो इन्हीं सभी जानकारियों को अभी हम इस छोटे से वीडियो में आपके खत्म करने वाली है। तो लगभग लगभग साथियों जो नई संसद भवन है इसकी जो लागत आई है वो लगभग लगभग 1200 करोड़ रुपए आपकी आई है। साथियों इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 28 मई 2023 को, और इस दिन संयोगवश वीडी सावरकर यानी कि जिनको विनायक दामोदर सावरकर के नाम से जाना जाता, उनकी 150वीं जयंती भी है, तो इस दिन इसका उद्घाटन विधिवत रूप से आपका किया जाएगा। साथ के साथ साथियों ये वाली बिल्डिंग जो नई वाली बिल्डिंग है ये आपका कितने बड़े एरिया में बनी हुई है, तो लगभग लगभग 65,000 स्क्वायर मीटर एरिया में आपकी बनी हुई है। यानी कि जहां पुराने वाली संसद हमारी 47,000 स्क्वायर मीटर में आपकी बनी हुई थी, या हम ये कह सकते हैं कि साथियों नई वाली जो संसद भवन है ये पुरानी संसद भवन की अपेक्षा 17,000 स्क्वायर मीटर बड़े एरिया में बनी हुई है साथियों। और इसकी एक विशेषता की बात करें तो नए कॉम्प्लेक्स का जो आकार है साथियों वो मैं आपको बता ही चुका हूं, त्रिकोणीय यानी कि ट्राइएंगुलर शेप में आपका बनेगा साथियों। इसके वास्तुकार यानी कि नई संसद भवन का जो आर्किटेक्ट या जो आर्किटेक्चर जो जिस व्यक्ति ने आपका बेटा डिजाइन किया है उन व्यक्ति का नाम है आपका विमल पटेल। और विमल पटेल आपके किस फर्म्स के लिए काम करते हैं, तो उस फर्म का नाम है साथियों एचसीपी डिजाइन योजना और प्रबंधन लिमिटेड, यानी कि इस फर्म के मालिक कौन है, विमल पटेल। और इस संसद भवन को बनाया किस कंपनी के द्वारा, तो साथियों भारत की प्रमुख कंपनी टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड। और ये आपको जो फोटो दिखाई दे रहा है ये फोटो है जी विमल पटेल जी का। किसका? विमल पटेल साहब का साथियों, जिन्होंने इसका नई संसद भवन का आपका क्या बनाया है, वो बनाया है आपका वास्तुकार यानी आर्किटेक्ट। और ये साथियों आप सबको पता है जिसके ऊपर खूब हंगामा बरपा था साथियों जब ये आपका स्थापित किया गया था। इसे हम कहते हैं साथियों भारत का राष्ट्रीय प्रतीक या अशोक स्तंभ, जो हमारा सारनाथ यानी कि वाराणसी उत्तर प्रदेश से ग्रहण किया गया था। तो इसको साथियों नई संसद भवन की छत के ऊपर सबसे ऊपर आपका प्रतीक को स्थापित किया गया है। और अब की बार ऐसा मानना था कुछ विपक्षी दलों का या कुछ अन्य पार्टियों का कि साथियों की इस अब की बार शेरों की आकृति में कुछ परिवर्तन किया गया है, तो इसके ऊपर भी थोड़ा सा विपक्ष ने हंगामा किया था। लेकिन फिर भी हमारी नई संसद भवन के शीर्ष पर साथियों आपका राष्ट्रीय प्रतीक अशोक स्तंभ को स्थापित किया गया है। और क्या विशेषताएं हैं इसमें साथियों हम बात करते हैं तो इसमें साथियों जो नई संसद भवन है तो उसमें जो लोकसभा में जो आपकी हैं लगभग लगभग 888 यानी कि ट्रिपल एट जो सांसद हैं उनको बैठने का प्रावधान इसमें किया गया है। यानी कि लगभग लगभग आने वाले टाइम में जब लोकसभा के नए नए परिसीमन होंगे तो लोकसभा के सदस्यों की संख्याएं बढ़ेंगी, तो उनके अनुसार 888 सांसद लोकसभा में बैठ सकते हैं। वहीं पर राज्यसभा में अभी राज्यसभा के सदस्यों की संख्या कम है, लेकिन नया परिसीमन होगा तो राज्यसभा के सदस्यों की भी संख्या बढ़ेगी, तो उसके अनुसार भी राज्यसभा में तीन सौ चौरासी सांसदों को बैठने की व्यवस्था नए संसद भवन में की गई है। और साथ के साथ मान लीजिएगा साथियों कोई बिल या कोई ऐसा एक्ट आता कि जब हमें दोनों का एडजॉर्नमेंट बेटा आपका चाहिए, संयुक्त ज्वाइंट सेशन की जरूरत पड़ेगी, तो ऐसे लिए बेटा आपका संयुक्त सत्र के दौरान दोनों सदस्य कितने बैठेंगे, बारह सौ बहत्तर यानी कि 1272 जो एमपी होंगे वो एक साथ एक सेंट्रल हॉल में आपके बैठने की व्यवस्था की गई है। तो ये वास्तव में अपने आप में एक अद्भुत क्षमता वाली संसद आपकी बन जाती है साथियों। उसके बाद जो आपकी नई संसद भवन है साथियों, इसके तीन प्रमुख गेट हैं जिनके नाम क्रम से क्या क्या हैं, ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार और कर्म द्वार साथियों। यानी कि नई संसद भवन के तीन प्रमुख गेट आपको दिखाई दे रहे होंगे। एक देखिएगा बेटा ये मेन एंट्रेंस, एक यहां से एंट्रेंस दिखा रखी है, एक यहां एंट्रेंस दिखा रखी है। तो हम ये कह सकते हैं ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार और कर्म द्वार नाम के तीन अलग अलग गेट आपके इसमें आपके दिखाए गए। और यहां फोटो से देखिएगा बेटा, ये वाला जो एरिया है ये है हमारा राष्ट्रीय प्रतीक अशोक स्तंभ, जिसको आपका हमारे इस नई संसद भवन के किस पर बनाया गया, शीर्ष पर बनाया गया। और नई संसद भवन साथियों हमारी कितनी मंजिला है, चार मंजिला, और भूकंप रोधी यानी कि भूकंप को छहने की क्षमता इस वाले नए संसद भवन की सर्वाधिक रहने वाली है। और इस नई संसद में बच्चे अब की बार भारत की एक प्राचीन परंपरा चोल साम्राज्य से जो हमारा इतना प्राचीन साम्राज्य था चोल साम्राज्य, उसके टाइम से चली आ रही एक प्रक्रिया जिसको साथियों राजदंड, ये जो आपको दिखाई दे रहा है साथियों, ये राजदंड है, ये आपका रखा हुआ है साथियों। ये साथियों जब भी कोई नया शासक बनता है तो ये उस नए शासक को चोल साम्राज्य अपने नए शासक को ग्रहण करवाते थे कि जी आज से आप राजदंड या Sengol इसको कहा जाता है, उसकी परंपरा का द्योतक होता था। तो ये एक बार फिर से नई संसद भवन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी इसको ग्रहण करेंगे तमिल विद्वानों के द्वारा। और जो लोकसभा स्पीकर होते हैं साथी, उन्हीं की सीट के बराबर में इसे स्थायी तौर पर संसद भवन में स्थापित किया जाएगा। और ये Sengol साथियों पूरी तरीके से आपका चांदी के द्वारा बना हुआ है, इसके ऊपर गोल्ड की लेयर यानी कि सोने की परत चढ़ाई गई है। और इसको आप गौर से देखोगे बेटा, ऊपर से ये है आपका नंदी, यानी कि नंदी भगवान या नंदी बैल को सब जानते हैं, जो भगवान शिव का प्रिय पशु माना जाता है। तो ये एक बार फिर से, और ये Sengol साथियों आपका जब हमने अंग्रेजों से सत्ता हासिल की थी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो तब भी ये तमिल विद्वानों के द्वारा भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू को सौंपा गया था साथियों। तो ये एक बार फिर से ये हमारी नई संसद भवन में नई आपका शक्ति का परिचायक होने वाला है। तो साथियों उम्मीद करता हूं ये शानदार सेशन आपको नई संसद भवन के बारे में जानकारी देने के लिए काफी रहा होगा। ऐसी शानदार जानकारी के लिए जुड़े रहिएगा SSC Wallah YouTube channel के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।